स्वास्थ्य चर्चा कार्यक्रम में श्रोताओं, हमारे आज के मेहमान हैं वेस्कुलर और एंडोवेस्कुलर सर्जन डॉक्टर प्रवीण जिंदल। आज आपसे बातचीत करेंगे डीप वेन थ्रोम्बोसिस के बारे में। डॉक्टर जिंदल, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद अनिल जी।
डॉक्टर जिंदल, शुरुआत यहीं से करते हैं कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस से आम श्रोता क्या समझे?
अनिल जी, ऐसा है कि डीप वेन थ्रोम्बोसिस का मतलब ये होता है कि जो गहरी वाली शिराएं हैं जो खून का संचार करती हैं शरीर के विभिन्न अंगों से, वो खून को हृदय की तरफ लेके चलती हैं।
जी।
तो इन शिराओं में अगर खून जम जाता है किसी भी वजह से, तो उस बीमारी को हम डीप वेन थ्रोम्बोसिस कहते हैं। और ये काफ़ी गंभीर बीमारी होती है और मार्च का महीना हर वर्ष विश्व में थ्रोम्बोसिस अवेयरनेस मंथ के रूप में मनाया भी जाता है।
आपने बताया कि जो गहरी नाड़ियां हैं, शिराएं जो हैं, उनमें खून जब जम जाता है तो ये रोग होता है।
हाँ जी।
और डॉक्टर साहब, क्या इसके कुछ लक्षण हैं खास जिससे पता चले, या कई बार लोगों को पता भी ना चलता होगा कि ये रोग हो गया?
आपने बिल्कुल सही कहा अनिल जी। होता क्या है कि ये रोग के बारे में जो अवेयरनेस है काफ़ी कम है। अब चूंकि वैस्कुलर सर्जन्स की जो फील्ड है काफ़ी बढ़ रही है हिंदुस्तान में, तो इस वजह से थोड़ी सी जागरूकता बढ़ी है, परंतु अभी भी उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। तो क्या होता है कि इस बीमारी के लक्षण कई बार मिलते ही नहीं हैं, तो ऐसे में चिकित्सक को थोड़ा सा ज़्यादा ही सावधान और अलर्ट और जिसे कहते हैं ना इंक्विजिटिव रहना पड़ता है कि उसके दिमाग में, उसके संज्ञान में ये बात होनी चाहिए कि अगर कोई मरीज टांगों में दर्द, सूजन, लाली, गर्मीपन लेके आता है तो उनके दिमाग में, जहन में ये बात ज़रूर होनी चाहिए कि कहीं ये डीवीटी तो नहीं है। जितनी जागरूकता लोगों में बढ़ेगी, जितनी जागरूकता चिकित्सकों के बारे में मन में बढ़ेगी, उतने ही इस बीमारी को पकड़ने की क्षमता हमारी बढ़ती चली जाएगी।
डॉक्टर जिंदल, आमतौर पर ये लोग चर्चा भी करते हैं कि यदि थक्का टूटकर सरक जाए तो जानलेवा हो सकता है, तो क्या इस बीमारी में भी ऐसा हो सकता है?
जी। हाँ हाँ, इसमें बहुत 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 चिंता का विषय होता है साहब ये कि अगर खून का जो क्लॉट है जो शिराओं में है, अगर उसका कुछ हिस्सा या पूरा का पूरा क्लॉट टूट के जाए तो चूंकि वो एक तरफा ट्रेवल करता है और वो होता है टुवर्ड्स हार्ट, तो दिल की तरफ जब वो जाता है तो वो दिल के रास्ते होता हुआ फेफड़ों की ब्लड सर्कुलेशन को अचानक बंद कर सकता है और ये एक लाइफ थ्रेटनिंग, एक जानलेवा स्थिति बन जाती है और कई बार कुछ ही क्षणों में आदमी की मृत्यु भी हो सकती है। तो इसलिए इस बीमारी का, हाँ बिल्कुल, इसलिए इस बीमारी का जानकारी होना, इस बीमारी के बारे में अवेयरनेस होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
तो ये खतरनाक या जानलेवा हो सकता है। डॉक्टर जिंदल, हम जानना चाहेंगे कि इसके क्या कारण है, क्योंकि हमारी जीवन शैली बदल चुकी है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो निष्क्रिय रहते हैं, और ऐसे लोगों में क्या संभावना ज़्यादा है?
जी जी जी, बिल्कुल ऐसा है कि डीवीटी के कारण अनेक हैं और जैसा कि आपने अभी कहा कि जो लोग निष्क्रिय हैं, जो लोग अपनी जीवन शैली में थोड़ा सा आलस का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे लोगों में इस बीमारी की जो संभावना है वो अधिक होती है। आपने देखा होगा एक ज़माना था जब सारे बच्चे दुबले पतले हुआ करते थे, लेकिन आज अधिकतर लोग आपको मोटे दिखाई देते हैं। हर कोई जिम की तरफ को भागता है, क्यों? मोटापा कम करने के लिए। मोटापा अपने आप में इस बीमारी का एक बहुत बड़ा कारण है। ऊपर से आलसपन, नियमित व्यायाम ना करना, फिर आज की तारीख में लोगों में धूम्रपान और शराब का सेवन भी प्रचलन बढ़ गया है, ऐसे लोगों में इसकी संभावना अधिक हो जाती है। ये तो मैं केवल जीवन शैली से संबंधित आपको कारण बता रहा हूँ।
डॉक्टर साहब, आजकल चूँकि यातायात के साधन भी बहुत तीव्र गति से बढ़े हैं और हम वायुयान से भी यात्रा कर रहे हैं, कारों से भी बहुत लंबी लंबी दूरी की यात्राएँ होती है जिसमें बैठे रहना पड़ता है, तो क्या ये भी कारण हो सकता है?
हाँ जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ जी। हाँ, बहुत अधिक कारण है। अब चूँकि कोविड के बाद से थोड़ा-सा रिस्ट्रिक्शन खुलने लगे हैं, लोगों में फिर जिज्ञासा जागी है कि हम घूमने जाएँ, टहलने जाएँ। कुछ लोग विदेश यात्रा से वंचित हैं, वो विदेश यात्रा करना चाहते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि चूँकि आप विदेश यात्रा मान लीजिए हवाई यान से कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपका जो लेग स्पेस होता है वो काफ़ी कम होता है, इकोनॉमी क्लास सिंड्रोम जिसको बोलते हैं। तो ऐसे में जो आपकी टांगों की जो वर्जिश की क्षमता है वो कम हो जाती है। चूँकि आप निरंतर एक ही पोजीशन में बैठे रहते हैं कई कई घंटों तक, तो ऐसे में आपके लेग्स की काफ्स की वेन्स में डीवीटी होना स्वाभाविक है। और यही परेशानी आपकी जब लंबी दूरी की आप रोड से भी यात्रा करते हैं, चाहे वो कार है, और आप उसमें कोई रेगुलर ब्रेक्स नहीं लेते हैं, तो ऐसे हालात में भी आपके जो लेग्स में है उसकी काफ्स की वेन्स में डीवीटी या क्लॉटिंग होने की संभावना बहुत अधिक हो जाती है।
हमने कार्यक्रम के आरंभ में ही चर्चा की थी डॉक्टर जिंदल की कई बार लोगों को पता ही नहीं चलता कि वो इस रोग से ग्रसित हैं, लेकिन अगर हम जानना चाहें कि जो बहुत सामान्य से लक्षण है जिनके कारण हम शक कर सकते हैं, वो क्या हो सकते हैं?
हाँ जी, हाँ जी। हाँ अनिल जी, जैसे मैंने बताया, अक्सर लोगों को ये जो डीवीटी की समस्या होती है पैरों की नसों शिराओं में ज़्यादा होती है। तो अगर मैं पैरों से संबंधित मैं लक्षणों की बात करूं तो टांगों में सूजन, दर्द, लालीपन आना, थकावट हो जाना, ऐंठन बने रहना, एक पाँव का टाइट सा हो जाना। कई बार लोगों को लगता है कि हाँ भाई मेरे पैरों में जैसे क्रैम्प आ गया है, जबकि सूजन नहीं आई होती, लेकिन फिर भी एज ए डॉक्टर हमारे मन में ये शंका बड़ी अधिक होनी चाहिए कि इस मरीज में उसकी जीवन शैली को देखते हुए इस मरीज में डीवीटी की भी संभावना अधिक है। और जैसे कि मैंने कहा, कुछ लोग हैं कुछ दवाओं का नियमित सेवन करते हैं, उनकी वजह से भी उनमें इस बीमारी की संभावना अधिक हो सकती है।
तो डॉक्टर जिंदल, निदान क्या है और कैसे पता चले कि ये रोग है? क्या कुछ जांच हैं, विशेष जांचें हैं?
हाँ जी। इसमें सबसे ईजीएस्ट जांच जिसे कहते हैं कॉमन मैन के लिए एक अल्ट्रासाउंड ना। अब ये अल्ट्रासाउंड जो होता है नसों का एक आ, अलग तरह का होता है जिसको हम कलर डॉपलर बोलते हैं, रंगीन अल्ट्रासाउंड बोलते हैं नसों का। इसमें बिल्कुल जैसे पेट के अल्ट्रासाउंड के माफिक टांगों पे जेली लगा के उसको अल्ट्रासाउंड मशीन में नसों के अंदर खून के संचार को देखा जाता है। उसमें आपको टीवी मॉनिटर पे डायरेक्टली खून की नसें दिखाई देती हैं। आप उसमें खून का फ्लो का आकलन भी कर सकते हैं, आप उसमें ये भी देख सकते हैं कि खून कहाँ पे जमा है, कितना जमा है। तो सबसे ईजीएस्ट जिसे कहते हैं ना, एक टेस्ट जो होता है वो ये होता है कि आप जाइए, कराइए, हाथ के हाथ आपको रिपोर्ट मिल जाती है, आप अपने डॉक्टर से, चिकित्सक से तुरंत मिलके इस बीमारी का उपचार शुरू कर सकते हैं। ये तो है ईजीएस्ट टेस्ट। बाकी उसके बाद आप सीटी स्कैन भी करा सकते हैं, एमआरआई भी करा सकते हैं, लेकिन वो थोड़े से महंगे वाले भी टेस्ट हैं, उसमें समय भी ज़्यादा लगता है। ईजीएस्ट एंड द बेस्ट आज की तारीख में अगर मैं बोलूँ तो कलर डॉपलर से बढ़िया कोई नहीं है।
जी, हम बचाव की बात भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले अब उपचार जानना चाहते हैं कि कौन सा उपचार तुरंत कारगर साबित हो सकता है।
उपचार की कई सारी विधियां हैं सर इसमें। एक तो सबसे पहला उपचार तो ये होता है कि अगर आपको पता चल जाए कि इस मरीज़ को क्लॉटिंग है, डीवीटी है, तो सबसे पहले हम उन्हें खून पतला करने की दवाई का सेवन करने की सलाह देते हैं, चाहे वो इंजेक्शन हो, चाहे वो गोली या कैप्सूल के रूप में क्यों ना हो। उसके साथ साथ हम उनको एक ग्रेजुएटेड कंप्रेशन स्टॉकिंग्स भी देते हैं। एक साइंटिफिक तरीके से डिज़ाइन करी हुई जुराबें होती हैं जो पैर को थोड़ा सा टाइट करके रखती हैं ताकि उनसे खून का संचार सुचारू किया जा सके। खाली खून पतला करने की गोली के अलावा और भी कई दवाएं होती हैं जो इसके साथ दी जाती हैं, और साथ ही साथ ये भी पता लगाने की कोशिश की जाती है कि इस डीवीटी की वजह क्या है। कहने का मतलब ये है कि इलाज के साथ साथ हम साथ ब्लड टेस्ट वगैरह भी करते हैं या कुछ और ज़रूरी इन्वेस्टिगेशंस जांच होती हैं वो भी करते हैं, ताकि ये भी पता लगाया जा सके कि इस डीवीटी का इस पर्टिकुलर मरीज़ में वजह क्या है।
स्टॉकिंग्स की आपने बात की, ये स्टॉकिंग्स क्या होती हैं डॉक्टर साहब?
हाँ जी।
क्या विशेष तौर पर इसको तैयार किया जाता है और कब कब ये पहनी जाती हैं?
हाँ जी, ये स्टॉकिंग्स एक तो आदमी के जो भी शरीर के अंग में डीवीटी है, लेफ्ट लेग है या राइट लेग है या दोनों टांगे हैं, उनका नाप लेके तैयार की जाती है। इसमें एक पर्टिकुलर अमाउंट का एक प्रेशर क्रिएट किया जाता है। ग्रेजुएटेड हम इसको इसलिए बोलते हैं कि इसका प्रेशर पैरों की तरफ यानी कि शरीर से जितना दूर अंग है प्रेशर अधिक होता है, और जितना हम उसको ऊपर की तरफ लेके आते हैं, जैसे पैर है, घुटने हैं या जांघ है, तो पैर पे प्रेशर ज़्यादा होता है, घुटने पे थोड़ा कम और जांघ पे थोड़ा और कम, ताकि जो एक ग्रेडियंट क्रिएट हो जाता है कि खून का संचार पैर से लेके ऊपर हार्ट की तरफ को एक सुचारू रूप से चल सके। और ये खास तौर पे नाप लेके बनाई जाती हैं, चूंकि टाइट होती हैं और सूजन भी होती है मरीजों को, तो थोड़ा सा पहनने में शुरू शुरू में तो कष्ट होता है, पर इसका इतना अच्छे इसके नतीजे आते हैं कि एक बार जब रोगी पहन लेता है, पहनने के बाद उसको इतना अधिक और इतनी जल्दी आराम मिलता है कि वो मतलब इसका फिर इस्तेमाल करना मतलब एक तरह से सुचारू रूप से शुरू कर देते हैं।
जी, ऐसा कहा जाता है prevention is better than cure.
जी।
तो अब हम बचाव की बात करते हैं डॉक्टर साहब, किन बातों का ख़ास तौर से ध्यान रखा जाए?
हाँ जी। अनिल जी देखिए, ऐसा है, इसके बचाव के बहुत सारे कारण हैं। हमने जैसे शुरू में बात करी थी जीवन शैली की वजह से, सबसे पहला काम तो हम ये कर सकते हैं अपनी जीवन शैली में परिवर्तन करें।
एक्टिव रहें, मोटा ना हों, धूम्रपान और शराब का सेवन ना करें। अगर मान लीजिए कोई ऐसी दवाई खा रहे हैं कि जिसकी वजह से क्लॉटिंग हो सकती है, तो अपने चिकित्सक से निरंतर संपर्क में रहें कि वो दवाई आपको कितने समय तक खानी है और कितनी मात्रा में खानी है। उससे ना ज़्यादा खाएं ना कम खाएं। और इस दौरान ऐसी जिसे कहते हैं सुविधाओं का या ऐसी जीवन शैली का वर्तन करें कि आपको डीवीटी होने की संभावना कम हो। और मान लीजिए आपको चोट लग जाती है तो आमतौर पे क्या होता है कि गंभीर चोट लगती है तो आदमी को बिस्तर पे ज़्यादा समय तक लेटना पड़ता है। ऐसी हालात में भी कोशिश ये करें कि अपने चिकित्सक से संपर्क करके अगर ज़रूरी हो तो खून पतला करने की दवाई ले, अन्यथा एक बिस्तर पर रहते रहते भी एक व्यायाम प्रक्रिया करी जा सकती है।
आमतौर पर ऑपरेशन या कोई लंबी बीमारी के बाद भी स्थिरता आ जाती है और मोबिलिटी कम हो जाती है, तो हम जल्दी चलना फिरना शुरू करें।
हाँ जी। हाँ जी। जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। एक समय था, आपको भी याद होगा, पहले हमारी नानी दादी के समय में गर्भावस्था की डिलीवरी के तुरंत बाद कुछ ही दिनों में, एक आध दिनों में लेडीज़ लोग घर के काम करने लग जाती थी। तो वो इसीलिए था, हमारे जिसे कहते हैं पूर्वजों को बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान था कि जितना आदमी सक्रिय रहे उतनी बीमारियों की संभावना कम रहती है।
डॉक्टर साहब, लंबी यात्रा के समय किन बातों का ध्यान रखा जाए ताकि पैरों में गतिशीलता बनी रहे और डीप वेन थ्रोम्बोसिस जैसी चीज़ों से बचा जा सके?
जी। देखिए, जैसे हमने वायुयान की यात्रा की बात करी, अब एयरक्राफ्ट एक प्रेशराइज्ड केबिन होता है। ऐसे में आपके जो स्किन से जो ऊष्मा निकलती है, जो आपकी जो इवेपोरेशन होती है बॉडी से पानी की होती है। तो मेरा सबसे बड़ा निवेदन सारे हवाई यात्रियों को यह है कि अगर आपकी कोई यात्रा आधे एक घंटे से कहीं की ज़्यादा है तो ऐसे में बहुत सारी सिंपल सी चीज़ें हैं जो आप वायुयान में बैठे-बैठे भी कर सकते हैं। उसमें एक तो है कि अधिक मात्रा में पानी का सेवन करें। अब ये पानी पानी होना चाहिए या जूस होना चाहिए, ना कि चाय, कॉफ़ी या अल्कोहल। और दूसरी बात यह है कि अगर हो सके तो हर 20 मिनट में या आधे घंटे में अपनी सीट से उठ के वायुयान के बीच में जो पंक्ति होती है उसमें एक कॉरिडोर होता है, उसमें थोड़ा सा टहल लें। मोटे ना मोटापे को कंट्रोल में रखें और अगर किसी वजह से आप उठ के नहीं चल सकते हैं तो अपनी सीट पे बैठे-बैठे पैरों की एक एक्सरसाइज करते रहें। जैसे दर्जी लोग पहले मशीन चलाया करते थे पैरों से, वो बैठे-बैठे वो पैरों की एक्सरसाइज करते रहें। और अगर किसी मरीज को संभावना अधिक है इस बीमारी की तो पहले से ही अपने लिए ग्रेजुएटेड कंप्रेशन स्टॉकिंग्स बनवाएं और हवाई यात्रा के दौरान उसको पहनें। तो ये तो रही हवाई यात्रा के संदर्भ में बात। अब रह जाइए, हम अपनी गाड़ी लेके मान लीजिए देहरादून से दिल्ली जा रहे हैं, तीन से चार घंटे की यात्रा है, तो रेगुलर तीन से चार घंटे लगातार ड्राइव ना करके हर आधे पौने घंटे पे एक छोटा सा ब्रेक लें, गाड़ी से उतरें, थोड़ा सा बाहर टहल लें, चाहे लघु शंका के लिए, चाहे पानी के सेवन के लिए, या चाहे थोड़ा सा बॉडी को स्ट्रेच करने के लिए, फिर वापस आके गाड़ी में बैठे, फिर अपनी यात्रा को नियमित रूप से चालू रखें।
डॉक्टर प्रवीण जिंदल, हमने आरंभ में ही चर्चा की थी कि ये बीमारी कभी-कभी जानलेवा भी हो सकती है, ऐसी स्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं।
हाँ जी। जी जी जी।
तो इसे क्या कहते हैं और क्या संभावनाएं हैं, लक्षण क्या होते हैं?
मान लीजिए डीवीटी में जब एक क्लॉट टूट के हार्ट की तरफ को जाता है और वो जाके फेफड़ों की ब्लड सर्कुलेशन को बंद कर देता है तो उसको मेडिकल भाषा में हम इसको पल्मोनरी एम्बोलिज्म कहते हैं। पल्मोनरी माने लंग्स, एम्बोलिज्म माने क्लॉट टूट के वहां पे पहुंचना। अब चूंकि ये जानलेवा स्थिति होती है तो ऐसे में ये बिल्कुल हार्ट अटैक की तरह बिहेव करता है। मरीज को अचानक तेज छाती में दर्द हो सकता है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, कभी-कभी उनको खून की उल्टी या उन खांसी आने जैसा लगता है और बेचैनी सी बढ़ने लगती है, अचानक बेहोशी सी छाने लगती है। तो अगर किसी डीवीटी के मरीज में इस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं तो मरीज को, परिवार को, डॉक्टर को तुरंत सचेत हो जाना चाहिए कि ये पल्मोनरी एम्बोलिज्म हो सकती है और इसका तुरंत ही इलाज करना अनिवार्य है, वरना मरीज को मतलब जान का नुकसान भी हो सकता है।
तो इसमें क्या कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं डॉक्टर साहब? क्या मतलब संभावना बढ़ सकती है अगर डीवीटी किसी को है तो?
देखिए, डीवीटी अगर किसी को है तो उसको प्रैक्टिकली पल्मोनरी एम्बोलिज्म होने की एक संभावना है ही। अब हम ये मान के भी चलते हैं कि छोटे-छोटे क्लॉट टूट के चलते रहते हैं, लेकिन बॉडी अपने आप इतनी सक्षम होती है उन छोटे क्लॉट्स को डिसॉल्व भी करती रहती है और उसको मतलब एक तरह का नॉर्मल बैलेंस क्रिएट करके रहती है। लेकिन यही क्लॉट अगर ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा होता है तब बॉडी की क्षमता उसमें कम पड़ जाती है। तो ऑब्वियसली जैसे अभी हमने बात करी कि इसमें जान का खतरा होता है, तुरंत मृत्यु हो सकती है। तो इसके बचाव के लिए हम कई बार क्या करते हैं, जिन लोगों में अधिक संभावना होती है पल्मोनरी एम्बोलिज्म की, उनको एक छोटा सा ऑपरेशन करने की भी कभी हम राय देते हैं कि पेट की एक बड़ी शिरा होती है, आईवीसी बोलते हैं, इंफीरियर वेना कैवा, हम उसके अंदर एक छतरी नुमा एक फिल्टर लगा देते हैं। एक मेटालिक फिल्टर होता है कि किसी वजह से अगर कोई बड़ा क्लॉट टूट के हार्ट की तरफ को जाने लगे तो फिल्टर उसको वहीं पे रोक लेता है, तो एक जानलेवा स्थिति से बचाव किया जा सकता है।
डॉक्टर जिंदल, क्या ये आनुवंशिक भी हो सकता है?
बिल्कुल, अधिकतर लोग जो डीवीटी जिनको खासकर दोनों टांगों में होता है या कम उम्र में होता है, ऐसे लोगों में अधिकतर पाया गया है कि इनको अनुवांशिक कारण रहते हैं। बहुत सारे मरीज ऐसे होते हैं जिनको कभी पता ही नहीं होता कि ये हमें अनुवांशिक है। कभी किसी को फादर की साइड पे, किसी को या बुजुर्गों की साइड पे कभी किसी को हुआ होगा, उस टाइम ऐसी सुविधाएं नहीं थी कि पता किया जा सके। लेकिन अब चूंकि जैसी सुविधाएं बढ़ी हैं, जैसे टेस्ट की जो टेक्नोलॉजी बढ़ी है, सब कुछ बढ़ा है, तो हम अधिक से अधिक ऐसे मरीजों को हम पिकअप कर पा रहे हैं जिनको हम बता सकते हैं कि इनको हेरिडिटरी कुछ डेफिशिएंसी है, किसी चीज़ की खून में खराबी है। तो ऐसे लोगों को थोड़ा सा क्लोज वॉचअप में भी रखा जाता है और इनको सलाह भी दी जाती है कि आप अपना खून पतला करने की दवाई का सेवन नियमित रूप से करें और भविष्य में किसी भी प्रकार की कोई भी दवाई या बीमारी से संबंधित कभी इलाज की आवश्यकता पड़े तो अपने चिकित्सक को ये बताना ना भूलें कि आपको डीवीटी है और वो भी हेरिडिटरी।
तो डॉक्टर प्रवीण जिंदल, आज आप हमारे स्टूडियोज़ में आए और आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। आपका स्टूडियोज़ में आने के लिए बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।